एशिया के पहले बैरिष्टर हैं ग्यानेंद मोहन टैगोर ग्यानेंद मोहन टैगोर का जनुर चौबेश जनवरी 1826 में कलकत्ता में हुआ था 1842 में कलकत्ता मेडिकल कॉलेज में दाप्चिला लिया पर मन नहीं लगने पर पढ़ाई बीच में छोड़ दी इसके बाद इंग्लेंड चले गए उनिवस्ट्री आफ लंदन से कानून की पढ़ाई पूरी कर एशिया के पहले बैरिष्टर बने ब्रिटेन के कहीं कॉलेजों में कहीं सालों तक कानून के प्रोफेसर के रूप में सेवाएं दी 1864 में भारत लोट आये 1865 में कलकत्ता हाई कोड से जुड़े और वकालत करने लगे 5 जनवरी 1890 को इंग्लेंड में उनका निदन हो गया